वेल्कम अल उफ्यू के देशा एक्स्पीरेंस शेरिंग से तहां में रेकी एंड माहिन पॉर स्टूडेंस के साथ बातचीत करता हूं कि उनको अगर मैंने सिखाए तो क्या फाइदा हुआ क्या उनको लाब मिला उसी के बारें बात करने के लिए अभी मैं संतोष वैश्य को गुला रहा हूं तो संतोष प्लीज आईएगा और अपने बारे में बताई कौन हे आप तहां से हैं मैं एक स्कूल चलाता हूं इसकूल का डारेक्टर हूं और रेकी सीखने के लिए हैं दिलिट मढिते पाठी उन्होंने ही मुझे मेरे गले में इंफेक्शन था गले के लिए जो है मैं उनके पास गया था तो ने ने कहा ठीक हो जाएगा और एक्शुली सर मुझे बहुत ही रहत मिला उनसे रहत मिला तो फिर मैं भी इंस्पार हुआ मैं भी स्वाशा सीख लूँ घर में सभी लोग ठीक हो जाएंगे बिना किसी दवापी निकिसे मेडिशिन के मैंने शीखना सुरू कर दिया सर लगबक तीन सब्ता से उपर हो गया बहुत लाव है सर और इस समय तो रेखी कि जो प्रिंसिपल्स हैं आपने जो बता रखा है मार हो गए हैं बहुत नॉमिनल हो गए हैं तो मुझे लगता है कि मेरे साथ साथ स्कूल के सारे स्टूडेंट्स वीज़ा है करेक्ट वे में जाना शुरू कर दिये हैं तो आप उनके अंदर वेकी के संस्कार डालने शुरू करते हैं अच्छी बात है सर मैं पूरी तरह से पुर्जावान रहता हूं सर मैं काम करता हूं ठकांत होता ही नहीं होता है एक दम नहीं होता है सर तीन हफ़ते हुए हैं एक मेना भी नहीं हुआ नेक्स्ट है जो वह है रत्ना नशीने मेरा नाम डॉक्टर रत्ना नशीने है मैं डीम हूं लिंगो मुदियान कॉलेज ओफ एक्रिकल्चर रिस स्टेशन नारायंपुर चतिसगर से बोल रहे हुए हुए आपका जो कोर्स था वो फेस्बुक से मैंने यह किया था उसको और मुझे सर वर्टीगों का प्रोब्लेम था तो मैंने आपके कोर्स को जॉइंग किया था बहुत पहले मैं सुन चुकी थी तो मैं मतलब उसको करना चाहा रही थी पर मुझे कोई इतना अच्छा मिल नहीं पा रहा था पिर आपका कोर्स मैंने जॉइंग किया तो मुझे जो एमजी की किया फिर फॉर्टी एट एमजी की और लगातार मुझे तीन मैंने खाने बुला था लेकिन अभी सब्से मैं आपका पॉर्स जोइंग की और मैंने हीलिंग शुरू किया है तो मेरा और मुझे मतलब सोच लिजिए कि 21-23 हफते ही मुझे भी हुए है तो मेरा सारा जो वर्टीको का प्रॉब्लेम था वो खटम हो गया और मेरे दवाएं भी बंद हो गए मुझे बहुत फ्रेश लगता है साठ मेरे साथ ने होते हैं तो काफी दिकत ओए आती है तो बहुत चिड़-चिड़ करती थी आजकल मेरे साथ ने बहुत पॉसिटीबिटी है और मैं बहुत फुश रहती हूँ सार मतलब मुझे आजकल टेंशन होता ही नहीं है थांक यू वेरी मुझ सार दस दिन के करीब के बाद मुझे लगा ये चीज़े तो बहुत अच्छी बात है दावाबंद कर दिया सर I am very thankful to you Thank you very much मुझे जुडने के लिए और मुझे जुडने के लिए आपने विश्वास करके किया तो definitely फाइदा हुआ अब इसटीज को दूसरों के लिए इस्तमाल जरूर कीजिएगा सिर्फ अपने तक्सीमित मत रखिएगा So, so far so good बहुत अच्छी बात है कितना अच्छा लगता है जब सुनते हैं लोगों को कि भाई उनकी ये ये प्रॉलम सॉल्व हुई हमें भी आत्मविश्वास आता है कि मैं हमारे भी प्रॉलम सॉल्व हो सकता है रही अमीता मेता आएंगे मैं अमीता मेता 64 येर्स और पावनगर गुजरात से हूँ मैंने सर से एट्यूट में लिया तो पहला अनूपव तो बहुत ही अच्छा था उसके बाद मुझे जो बीमारी थी दीरे-दीरे कम होने लगी है मुझे भी वर्टिगो था मैं जब सोती थी तो भी मैं स्काफ बान के सोती थी लेकिन मुझे भी अभी वो स्काफ बानने की जरूरत नहीं पड़ी है उससे मुझे भी ये हीलिंग 12 पॉइंट की हीलिंग से भी अच्छा लगता है और मेरा जो पैर का दर्था जो मैं फ्लैट फूट है मेरा तो उसका जो दो रोटी में बनाती थी तो मुझे स्लिपर की कुछ पैनता था डोक्टर ने बोला था जब आप सोए तभी निकालना तब तक पैंट के रखना लेकिन मैंने के ट्वेंटी डेज से मैंने स्लिपर भी नहीं पैना है और मेरा पैर भी दढ़ने हो रात को में एक पॉइंटमेंट में नहीं लगाती हो तो मुझे यह सब बहुत सारे और भी है लेकिन मैं सर से सर से साथ चुड़ी हूँ तब से मुझे सब अच्छा अच्छा ही हो रहा है तो मैं सर से थैंक यू बोलूँगी कि मेरे जिंद्गी में आके मेरा सब दुख दर्द सब दूर हो गया तो आपको बदाई देता हूं कि अब आपने एक मेनी का कोस कम्लीट करते ही थर्ड लेवल में भी एंट्रे ले लिया और आप एक रेकी मास्टर हेलर बनने जा रहे हैं तो आपका अटून्मेंट भी हो गया उसके भी एक्सपेरिंस आपने बता है तो प्लीज आप्रैक्टिस दुरो किजियेगा और थेंकियो तो थाइए जूड़ी हो नोवंबर 2023 में फेस्बूक के थूँआँ मेरे को ऐख्युली बेस्ट कैंसर इनिशल स्टेज पे डिटेक्ट वुआ था इसके बाद मैं holistic way ही try कर रही थी, मैं कोई alopathy कोई try नहीं किया, तो मेरे right brace में lump था, मैंने ये रेखी का course किया आप से, तब से मैं manifest करती हूँ कि वो size उसका reduce हो जाए, reduce हो जाए, अब वो इतना reduce हो गया कि मुझे हाथ लगाने से भी पता नहीं चलता है, और मैं सुबह daily, five principles, rules repeat करती हूँ, 12 point की healing करती हूँ, और water choice तो daily करती हूँ, उसमें manifestation होती है कि good health ये हो, so I'm very positive now, I'm very happy, मैं तो पहले घवराज आते थी, थोड़ा सा काम होता था, घर में मैं को कैसे करूँगी, I'm all the things, very happily and enjoying the life, so I'm thankful to you, बहुत साथा, obliged, बहुत ही obliged, बहुत ही obliged feel करती हूँ, thank you, God bless you, thank you very much, thank you for your blessings, God bless, thank you very much, बहुत अच्छी बात है, अच्छा लगता है, जब आप आप लोग आके ऐसे बताते हैं, और आवतार कॉर हो हैं, जो शुरु-शुरु में उनको लग रहा था कि उनको time नहीं मिल रहा है, वो manage नहीं कर पा रही है, लेकिन आज मुझे खुशी है कि सारे practices करें, उसका उनको लाब भी मिला है, उनके lumps है, almost disappear हो गए है, मैं बिलीव करता हूँ कि उनको आगे ज़्यादा treatment की ज़ज़त नहीं पड़ेगी, अगर रोपी हीली करते रहें, तो पूरी तरह से स्वच्त रहेंगी, और ऐसे ही खुश रहेंगी, थैक्यू बेर आपको ये वीडियो पसंदा है, तो इसे like and share किजेगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या, तो सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा, और comment box में comment जरू किजेगा, कि आपको ये वीडियो ऐसा लगा, okay, so thank you so much and bye-bye, take